अगर आपके पास Nokia G20 या G21 या G22 है तो उसके अंदर आप notification sound को किस तरीके से चेंज कर सकते हो। notification sound को चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन शो होगा साउंड एंड वाइब्रेट, इस पर टैप कर लेना है। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे जाना है, ऑप्शन शो हो जाएगा डिफ़ॉल्ट notification sound, इस पर टैप कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सिस्टम साउंड में से कुछ चाहिए तो आप इस तरीके से लगा सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो ईजी तरीके से यहाँ पर जैसे हमारे सारे सिस्टम साउंड होते हैं। अगर आपको यहाँ पर कोई भी साउंड नहीं लगाना तो आप इस तरीके से नन पे टैप करके ओके कर दोगे तो आपका कोई भी notification sound नहीं आएगा। उसके बाद आपको सिस्टम में से कुछ लगाना है तो आप इस तरीके से लगा सकते हो, बस ओके कर देना और आपका यहाँ पर ये लग जाएगा। और इसके बाद आपको कुछ यूनिक से लगाना है, आपने कुछ चीज़ डाउनलोड कर रखी है या आपने कॉल रिकॉर्डिंग कर रखी है या आपने कोई भी रिकॉर्डिंग कर रखी है, आपको वो लगाना है। तो उसके बाद आपका ऐसा ऑप्शन होगा, इस तरीके का ऑप्शन होगा। उसके बाद सबसे नीचे जाना है। सबसे नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन शो हो जाएगा ऐड नोटिफिकेशन, इस पर टैप कर लेना है। ऐड नोटिफिकेशन में जैसे टैप करोगे आपने जितनी भी चीज़ डाउनलोड कर रखी होगी वो सारी की सारी यहाँ पर शो हो जाएगी। तो इस तरीके से आप एक बार टैप कर लोगे और जो उसका पहला अक्षर होगा आप देखते हो यहाँ पर आई है और ये ऊपर आ जाएगा। ऐसे ओके कर दोगे टैप करके, आप देख सकते हो। बस आपको कुछ नहीं करना, जो भी आपको लगाना है इस तरीके से इस पर लगाओगे, ओके कर दोगे और यहाँ पर आपका वो सेट हो जाएगा। तो इस तरीके से अपने फ़ोन के अंदर भी notification sound को चेंज कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।